जय हिंद दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने परिवार क्विज मास्टर में, quiz master part of Exampur. तो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि Jail Warder Fireman की एग्जाम डेट फाइनली आ चुकी है। सितंबर के लास्ट वीक में इसका पेपर है। बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा है कि इसकी एग्जाम डेट बढ़ जाएगी, आगे हो जाएगा। तो आपको बता दूं कि पिछले दो साल से ये भर्ती आपकी निकली हुई है और मई में इसका पेपर होने को था और फाइनली अब बता दिया गया है कि सितंबर के लास्ट वीक तक हम इसका पेपर हर हालत में करा देंगे, क्योंकि फिर और अपकमिंग वैकेंसी यूपीएसआई और कांस्टेबल की भी नई पदों पर भर्ती हमें निकालनी है। ठीक है, उसके भी प्रक्रिया चालू कराई जाएगी। दो हज़ार इक्कीस में चुनाव है तो उसके अकॉर्डिंग ही सारा कुछ खेल किया जाएगा। तो आप लोगों के लिए, आप एक सब्जेक्ट जानते हो, इसका नाम होता है Current Affairs. ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण सब्जेक्ट होता है। पाँच से छः क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट आते हैं। छः क्वेश्चंस का मतलब है बारह नंबर। और किसी भी एग्जाम को सफल बनाने के लिए आपके पॉइंट वन भी बहुत काफ़ी होते हैं, या तो बारह नंबर की बात है या तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई। तो हम पिछले सिक्स मंथ का सारा का सारा इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम्स में पूछे जाता है। सिर्फ और सिर्फ छः महीने का ही Current Affair पूछा जाता है। और हम कितना डिस्कस करेंगे? सिर्फ और सिर्फ छः महीने का ही डिस्कस करेंगे। और कौन सा इंपॉर्टेंट जो कि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण Current Affair होगा, हम वही डिस्कस करेंगे, इसके अलावा कोई भी डिस्कस नहीं करेंगे। ठीक है, चलिए तो इस क्ला, इस क्लास को आप लोग सभी लोग लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को आप लोग सभी लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है, और सब्सक्राइब इसलिए कर लीजिएगा ताकि आपके जो स्पेशल वीडियोज होती हैं वो आपको मिल सके। जैसा कि आप जान सक आपको पता है कि पिछले पाँच महीनों से कोरोना का चल रहा है, तो कोरोना को लेकर भी दो तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे। ठीक है, तो उनको लेकर जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम कवर करेंगे। पहला क्वेश्चन है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी। पहला क्वेश्चन है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कोविड नाइन्टीन संकट पर को कवर कर रहे पत्रकारों, ध्यान से पढ़ना, कवर कर रहे पत्रकारों और फ्रंटलाइन वर्कर्स का कितने लाख रुपए तक का जीवन बीमा कराने का ऐलान किया है। ठीक है, देखो कितनी प्यारी सरकार है हमारे देश की, कितनी मतलब इसे कह सकते हो भ्रष्ट सरकार, इसे कह सकते हो घटिया सरकार, या मैं इसको क्या ही नाम दूं मेरे सोच के अकॉर्डिंग। मतलब जो पत्रकार हैं उनको कितने रुपए दिए जाएंगे? उन्हें दिए जाएंगे दस लाख रुपए का जीवन बीमा निगम कराया जाएगा। क्या कराया जाएगा? जीवन बीमा कराया जाएगा। सोचने वाली बात है। और बेचारे गरीब मजदूर ये लोग सड़क पर चल चल के गर्मियों में मर गए बेचारों, उनको कोई देखा तक नहीं। ये सरकार हमने इसलिए नहीं चुनी थी, हमने इसलिए अपने वोट को देकर इन्हें नहीं चुना था कि आप हमें पीएम केयर का फंड लो और उसी से हमसे ही भीख मांगो और हमसे भीख मांगकर आप अपने काम में यूज कर लो, आप उनसे चुनाव लड़ लो। हमने इसलिए आपको चुनाव नहीं दिया था, हमने इसलिए आपको नहीं जिताया था। लेकिन खैर कोई बात नहीं, हम बोलते रहेंगे, सरकार सुनती रहेगी, ऐसे ही चलता रहेगा जब तक इस पर कोई कड़ी आवाज़ नहीं उठाता है। और कोई उठाए भी क्यों आवाज़, आवाज़ को ही दबा दिया जाता है। चलिए बेटा, तो यहाँ पे क्या है, दस लाख रुपए के लिए कहा गया है कि दस लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा की घोषणा की है, जिसमें पत्रकार भी शामिल होंगे। और वो कौन, पश्चिम बंगाल में भी कोरोना वायरस के मामले में लगातार संख्या बढ़ रही थी बहुत ज़्यादा, तो वहाँ कहा गया था कि जो वहाँ के पत्रकार होते हैं जो इसको लेकर अपडेट देते रहते हैं कि ये अपडेट है वो अपडेट है, इसको लेकर वो उन्हें देंगे।
खैर किसी को तो चलो मिल रहा है, नहीं गरीब को तो अमीर को, अमीर और अमीर, गरीब और गरीब। विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी वाडा ने डोप टेस्ट में फेल होने पर भारतीय डिस्कस थ्रोअर संदीप कुमार पर कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस किस को पता है विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी के बारे में? इसे वाडा कहा जाता है। ये क्या है? विश्व एंटी डोपिंग एजेंसी होती है। ये क्या क्या है? भारतीय डिस्कस थ्रोअर संदीप कुमार थे जिन पर चार साल का प्रतिबंध लगा दिया है। उन पर 26 जून 2018 से यह प्रतिबंध लागू होगा, क्योंकि मतलब लागू हो, जो है लागू होगा पहले से, क्योंकि वो पहले से कार्य कर रहे थे इस पे, ठीक है। तो उसी दिन से इन पर यह प्रतिबंध लागू होगा, क्योंकि इसी दिन जो है टेस्ट के नमूने लिए गए थे। इससे पहले भारतीय डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी को संदीप के खून में कोई प्रतिबंध तत्व तो नहीं मिला था, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं इसका सही उत्तर क्या आ जाएगा। इसका सही उत्तर जो आपका आ जाता है वो सही उत्तर जो हो जाता है वो हो जाता है कहाँ गए ये वाला चार साल। ये आपको बता दें ये एग्जाम में पूछा जा सकता है लागू कब से हुआ था, ये आप ऐसे समझ सकते हो या लागू होगा तो ये छब्बीस जून दो हज़ार अठारह। ये क्यों? क्योंकि उसी दिन ये एक वाडा जो है एजेंसी होती है उसी दिन जो है सैंपल इसके लिए गए थे, चार साल का प्रतिबंध लगा दिया गया। उसके बाद अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, राष्ट्रमंडल खेल महासंघ सीजीएफ ने हाल ही में कहा कि कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से एक साल के लिए टले टोक्यो ओलंपिक की तारीख से टकराव से बचने के लिए राष्ट्रमंडल युवा खेल 2021 के बजाय अब किस साल में होंगे? भाई जो 2021 में होते क्या होते, ओलंपिक होते, लेकिन अब उनकी जो डेट बढ़ा मतलब डेट बढ़ा दी गई है वो 2023 कर दी गई है कि अब ये 2021 के बजाय 2023 में होगा। राष्ट्रमंडल युवा खेलों के सातवें सत्र का आयोजन एक से सात अगस्त तक मतलब टोबैको में होना था। कहां पर होना था? ये पहले टोबैको में होना था एक से सात अगस्त तक, लेकिन ये सब कैंसिल हो गया, 2021 में होना था। लेकिन विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस ये कब मनाया जाता है आप लोग बताइए। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, तो ये विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस आपका तीन मई को मनाया जाता है, तीन मई को ये मनाया जाता है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे, ठीक है, याद रखिएगा, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे। अच्छा, ये जो है आपका दिसंबर 1993 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस घोषित किया गया था। सबसे पहले उन्नीस सौ तिरानवे में, कब? तीन मई को उन्नीस सौ तिरानवे में ये घोषित किया गया था सबसे पहले विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, जिसके कारण आपकी जो प्रेस यानी मीडिया होती है बिल्कुल एकदम ऐसे होती है जैसे आ, मीडिया में अगर आपकी नौकरी लग गई, आप रिपोर्टर वगैरह बन गए, तो आप समझो कि आप ही राजा हो इस देश के, है ना। आपके पास कोई रोक नहीं, आपके पास फुल स्वतंत्रता की आज़ादी होती है, किसी से भी जाकर कैसे भी आप क्वेश्चंस करो। निम्न में से कौन सा देश इस साल के अंत तक आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी हेतु तो एक अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा? तो वो लॉन्च करने वाला देश कौन सा है? आप सभी को पता होना चाहिए। वो लॉन्च करने वाला देश आपका रूस है। पांच का सी उत्तर से आ जाएगा। कौन सा है? रूस है जो ये लॉन्च करेगा, ठीक है, रूस, याद रखिएगा सभी लोग। उसके बाद आईसीसी द्वारा जारी ताजा टेस्ट रैंकिंग में भारत को कितने स्थान पर रखा गया है? आईसीसी द्वारा जारी, आईसीसी द्वारा जारी ताजा टेस्ट रैंकिंग में भारत को कितने स्थान पर रखा गया है? तो ये आपका रखा गया है तीसरे स्थान पर। छह का क्या आएगा? सी उत्तर से आएगा। ये कितने स्थान पर रखा गया है? तीसरे स्थान पर। भारत ने आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में अपना शीर्ष स्थान खो दिया है। देखो ये पहले शीर्ष स्थान पर था, पर आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में अपना शीर्ष स्थान अब क्या कर दिया है? खो दिया है। अब तीसरे स्थान पर आ गया है। ऑस्ट्रेलिया ने आईसीसी द्वारा जो है आपका जारी एक ताजा टेस्ट ही जो टी आपका जो है टी ट्वेंटी रैंकिंग में पहला स्थान हासिल कर लिया। किसने? एग्जाम में पूछा जा सकता है पहले स्थान पर कौन है, तो पहले स्थान पर आपका ऑस्ट्रेलिया है। इसको भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, ऑस्ट्रेलिया पहले स्थान पर, ठीक है, इस चीज को आप समझ गए। ऑस्ट्रेलिया आपका पहले स्थान पर पहुंच चुका है, तीसरे पे भारत आ चुका है। चलिए उसके बाद हाल ही में किस अनुभवी बल्लेबाज को न्यूजीलैंड का वर्ष सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया है? कौन सा अनुभवी बल्लेबाज है जिसको न्यूजीलैंड का वर्ष का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है? इसका नाम है रॉस, रॉस टेलर। इसका नाम क्या है? Ross Taylor. Ross Taylor ने तीनों प्रारूप में शानदार प्रदर्शन के लिए तीसरी बार सर रिचर्ड हैडली मेडल प्राप्त किया है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है sir Richard, sir Richard Hadlee, sir Richard Hadlee medal प्राप्त किया है तीसरी बार लगातार, ठीक है, तीसरी बार। इस चीज को आप याद रखिएगा, इस मेडल का नाम भी याद रखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आपसे पूछा जा सकता है। रॉस टेलर ने न्यूजीलैंड के लिए कुल 232 वनडे, 100 टी ट्वेंटी और 101 टेस्ट मैच खेले हैं। क्या करा इन्होंने? 232 तो इन्होंने वनडे खेले, 232 तो इन्होंने वनडे खेले, 100 टी ट्वेंटी खेले इन्होंने, 100 टी ट्वेंटी खेले और इसके बाद में आपके 101 टेस्ट मैच खेले। 101 क्या खेला? टेस्ट मैच खेले। रॉस टेलर इनका नाम है। न्यूजीलैंड के वर्ष के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी ये चुने गए। उसके बाद हाल ही में किस राज्य के चाक हाओ, क्या नाम है? चाक हाओ अर्थात काले चावल को भौगोलिक संकेतक, संकेतक यानी जीआई टैग प्राप्त हुआ है। ये जितने भी नए जीआई टैग मिलते हैं, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये पूछे जाते हैं जीआई टैग वाले, ठीक है। चाक हाओ को जीआई टैग प्राप्त हो, प्राप्त जो है प्राप्त हुआ है मणिपुर। कहाँ पे ये पूछा जा रहा था किस राज्य के चाखाओ को? मणिपुर। मणिपुर के चाखाओ उत्पादन संघ द्वारा ये इसको क्या मिला है? जीआई टैग प्राप्त हुआ है, ठीक है।
जीआई टैग। उसके बाद हाल ही में किस राज्य सरकार ने शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को कम से कम 120 दिनों के रोजगार की गारंटी दे, देने वाली मुख्यमंत्री शहरी रोजगार गारंटी योजना लॉन्च की है? देखो इसको ध्यान से पढ़ना। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शहरी क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को कम से कम 120 दिनों के रोजगार की गारंटी देने वाली मुख्यमंत्री शहरी योजना गारंटी योजना लॉन्च की है? इस ये है आपके हिमाचल प्रदेश। क्या है? हिमाचल प्रदेश। ठीक है, याद रखिएगा सभी लोग, हिमाचल प्रदेश। 120, क्या 120 दिन का रोजगार मुहैया कराया जाएगा। कितने दिनों का? 120 दिनों के लिए रोजगार मुहैया कराया जाएगा, यानी कि चार महीने के लिए। ठीक है, चलिए अगला है, केंद्र सरकार द्वारा 4 मई 2020 तक कितने राज्यों को one nation one ration card योजना के साथ जोड़ा गया है? केंद्र सरकार द्वारा 4 मई 2020 तक, याद रखिएगा 4 मई 2020 तक ओनली कितने राज्यों को, इसका नाम क्या है, one nation one ration card योजना के साथ जोड़ा गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा 17 राज्यों को। कितने? 17 राज्यों को जोड़ा गया है, 17 राज्यों को जोड़ा गया है। उसके बाद किस कश्मीरी उत्पाद को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? ये क्या है? कश्मीरी उत्पाद है, इसको क्या प्राप्त हुआ है? जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था, जीआई टैग वाले क्वेश्चन आपसे जरूर पूछने को मतलब पूछे जाते हैं, अगर होता है एग्जाम में इनके हिसाब से, है ना, तो ये जरूर पूछते हैं। तो आप लोग बताओ किसे प्राप्त हुआ है कश्मीरी उत्पाद को हाल ही में जीआई टैग प्राप्त हुआ है? तो उस उत्पाद का नाम आपको बताना था। ठीक है, क्या बताना था? उस उत्पाद का नाम आपको बताना था। हम्म जल्दी से सभी लोग बताइए। तो ये उसका उत्पाद का जो नाम है वो नाम है केसर। इसे क्या प्राप्त हुआ है? जीआई टैग प्राप्त हुआ है। कश्मीरी केसर दुनिया का एकमात्र केसर है जो कि 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। कहां पर? 1600 मीटर की ऊंचाई पर उगाया जाता है। या पुलवामा, किश्तवाड़, बड़गाम और श्रीनगर के क्षेत्रों में उगाया जाता है। भौगोलिक संकेत जीआई संकेत जिसका उपयोग उन आ, मतलब उत्पादों पर किया जाता है जिसकी एक विशिष्ट भौगोलिक उत्पत्ति होती है। इन उत्पादों की विशेषता और पहचान भी इसी मूल क्षेत्र के कारण होती है। साथ ही जीआई टैग जो मिलता है इन्हें किसी उत्पाद की गुणवत्ता और उसकी अलग पहचान का सबूत होता है। मान लो कि आपके चावल को एक जीआई टैग प्राप्त हो गया तो आपके लिए एक अलग पहचान मिल जाती है। जैसे आपके आम का कोई जीआई टैग होता है, आपने कभी सुना होगा एक चौसा आम होता है, कई प्रकार के आम होते हैं, चावल के कई सारे बासमती चावल, ये सब जीआई टैग इन्हें प्राप्त किया जाता है, इसीलिए इनकी एक अलग पहचान बन जाती है। ठीक है, चलिए उसके बाद देश की सबसे बड़ी तेल company Indian Oil Corporation IOC के नए चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? <clears throat> प्रश्न नंबर बारह, प्रश्न नंबर आपका है बारह, जल्दी बताइए सही उत्तर क्या आएगा। प्रश्न नंबर बारह किसे नियुक्त किया गया है?
तो ये नियुक्त किया गया है श्रीकांत माधव वैद्य को, ठीक है। प्रश्न नंबर बारह का सी उत्तर सी हो जाएगा, श्रीकांत माधव वैद्य को, ठीक है। श्रीकांत माधव वैद्य एक जुलाई 2020 से कार्यभार संभालेंगे, यानी कि अभी आपका कौन सा दिन है, मतलब अभी आज आपका आ, ये 10 तारीख हो चुकी है, ठीक है, राइट, 10 तारीख। तो 1 जुलाई से इन्होंने कार्यभार संभाल लिया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो 1 जुलाई 2020 से कार्यभार इन्होंने संभाल लिया है। उनका कार्यकाल 31 अगस्त 2023 तक रहेगा। यह भी पूछा जा सकता है, 31 अगस्त 2023 तक रहेगा। कब तक रहेगा? 2023 तक इनका कार्यकाल ओनली रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा सभी लोग इस चीज को। उसके बाद हम आप चलते हैं प्रश्न नंबर किसकी तरफ, प्रश्न नंबर आपके 13 की तरफ। प्रश्न नंबर 13 है कि हाल ही में किस देश ने लेबनानी समूह हिजबुल्लाह की सभी गतिविधियों पर प्रतिबंध लगाकर इसे आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, पूछा जा सकता है। जर्मनी, क्या क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन है कि किस देश ने लेबनानी समूह, इसका नाम था हिजबुल्लाह, जितनी भी गतिविधियां थी सभी पर प्रतिबंध लगाकर इसे कहा गया है आतंकवादी संगठन, इसे जो है आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया गया है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद किस राज्य सरकार ने कार और जीप जैसे सरकारी वाहनों को की खरीद पर साल भर के लिए बैन लगाया है? मतलब आप इन्हें साल भर तक के लिए नहीं खरीद सकते हो सरकारी वाहनों के लिए, ठीक है, इन पे आप जब बैन लगा दिया गया है। हरियाणा, किस राज्य सरकार ने कार और जीप जैसे सरकारी वाहनों की खरीद पर साल भर के लिए बैन लगाया है? उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर डे निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस ये कब मनाया जाता है, बताइए सभी लोग। चलिए, तो ये मनाया जाता है आपका एक मई को। एक मई को सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि अस्सी देश और होते हैं जिनमें अंतर्राष्ट्रीय की एक राष्ट्रीय छुट्टी होती है, और इसमें ये संघ राज्यों को बढ़ावा देने के लिए कहा जाता है, संघ देशों को बढ़ावा के लिए होता है कि कम से कम आप जो ये जो आपका क्या होता है श्रमिक दिवस होता है, इस पे थोड़ा सा मतलब काबू पाया जा सके, कोशिश इनकी रहती है। एक मई, एक मई नाइनटीन सॉरी एटीन एट्टी सिक्स में, कब? एटीन एट्टी सिक्स में इसकी जो है शुरुआत की गई थी, मतलब तब से ये माना जाता है, ठीक है। उसके बाद ये इसकी जो है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे शुरुआत हुई थी। बाकी मजदूर दिवस की जो शुरुआत चेन्नई से एक मई दो उन्नीस सौ तेईस में कब, कब हुई थी? एक मई उन्नीस सौ, सेम डेट थी लेकिन ईयर बदला था, इंडिया में चेन्नई से हुई थी, ठीक है, एक मई उन्नीस सौ तेईस से। उसके बाद हाल ही में किए गए अध्ययन के अनुसार निम्न में से किस नदी पर चीन द्वारा बनाए गए बांधों के कारण अनुप्रवाह देशों में सूखे की स्थिति देखी गई?
मतलब बांध बना दिया गया तो अनुप्रवाह स्थिति में क्या कर दिया गया, सूखे, मतलब वो नदी क्या हो गया, सूख गई। मेकांग नदी क्या हो गया, मेकांग नदी, ठीक है। चलिए उसके बाद बजट पारदर्शिता और जवाबदेही, budget transparency and accountability, budget पारदर्शिता और जवाबदेही, बजट ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी में भारत को कौन सा स्थान जो है रखा गया है? ट्रांसपेरेंसी लिखा हुआ है, प्रेसिडेंट ट्रांसपेरेंसी, किस स्थान पर इसको भारत में रखा गया है, भारत का स्थान कौन सा है आपको बताना है। भारत का कौन सा स्थान है आपको बताना है, जल्दी से सभी लोग बताइए। तो इसमें रखा गया है पैंतीस, इसको रखा गया है भारत को पैंतीसवें नंबर पर, ठीक है। भारत को कौन से पैंतीसवें बता रहा हूँ, सॉरी फिफ्टी थ्री यानी तिरपनवें नंबर पर, तिरपनवें नंबर पर रखा गया है। उसके बाद हाल ही में किस राज्य ने डीजल, पेट्रोल और मोटर स्पिरिट के लिए कोविड नाइन्टीन उपकरण सेस लगाने की योजना शुरू की है? डीजल, पेट्रोल और मोटर स्पिरिट के लिए कोविड नाइन्टीन उपकरण, ठीक है, सेस लगाने के लिए योजना एक शुरू की है। इसका नाम क्या है, इस राज्य का नाम है नागालैंड, ठीक है, नागालैंड ने। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि ये आपका कोविड नाइन्टीन का दौर है तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत सारे मिलेंगे। एशियाई खेल 1962 की स्वर्ण पदक विजेता टीम के कप्तान रहे भारत के किस महान पूर्व फुटबॉलर का हाल ही में दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया है? क्या हो गया है? दिल का दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया। चुन्नी गोस्वामी इनका नाम है। क्या नाम है? चुन्नी गोस्वामी। उसके बाद हाल ही में किस देश को 2021 विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी दी गई? हाल ही में किस देश को 2021 विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी दी गई? तो ये दी गई सर्बिया को। साल 2021 में प्रस्तावित विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप अब हिंदुस्तान की जगह सर्बिया में होगा। पहले कहाँ था? हिंदुस्तान में। अब कहाँ पर होगा? सर्बिया में होगा, क्योंकि भारतीय फेडरेशन मेजबानी राशि अदा करने में असफल रहा। भारतीय फेडरेशन होता है एक जिसकी एक राशि प्रदान की जाती है, मतलब ये कहा जाता है जैसे कि आप समझते होंगे कि ये खेल यहाँ पे होगा वहाँ पे होगा, इसके अलग अलग रूल सेट किए जाते हैं। जैसे एक फेडरेशन यहाँ पे तैनात की जाती है, फेडरेशन का जो है अपॉइंटमेंट होती है, एक तरीके से समझ सकते हो आप समझने के लिए। तो उसमें क्या होता है, एक राशि तय की जाती है कि आपको इतनी राशि देनी पड़ेगी। तो ये क्या हुआ कि भारतीय फेडरेशन मेजबानी जो थी राशि अदा करने वाली, वो देने में असफल रही, इसलिए अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी महासंघ को 2017 में किया गया करार तोड़ तोड़ना पड़ा। ये कहाँ कब हुई थी? 2017 में ये एक करार हुआ था कि भाई आपका इंडिया में होगा, लेकिन अब क्या करा गया, तोड़ दिया गया। अब ये कहाँ पे होगा? अब सर्बिया में होगा, ठीक है, क्योंकि इंडिया ने राशि प्रदान नहीं कराई, सर्बिया में होगा। देखने नहीं जाता होगा कोई मुक्केबाजी, है ना। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि हाल ही में किस देश ने पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी करवा दी है? ठीक है, ये भी आपको बताइए, हाल ही में किस देश ने पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी गंवा दी है? नेपाल, भारत, रूस या चीन? ये थोड़ा क्रिटिकल क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग खुद होमवर्क पे ढूंढ कर बताओगे, ताकि अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आपसे फंस जाए तो आप 100% इस क्वेश्चन को करके आओ। मैं डेली एक क्वेश्चन होमवर्क में दूंगा, आप कोई क्वेश्चन याद रखो ना रखो, लेकिन उसे जरूर याद रखोगे, क्योंकि अगर आप उसे सर्च करके उसका आंसर निकालते हो तो इसका जितने भी बच्चे आप देख रहे हो सभी लोगों का आंसर चाहिए। ठीक है, आज मैंने बीस ही क्वेश्चन कराए आज आपकी Current Affairs की क्लास में। आपको बताना है कि क्लास कैसे लगी, इस क्लास को कंटिन्यू करना या नहीं करना, ये भी कमेंट करके बताइए। अगर क्लास अच्छी लगी है तो और बेहतर तरीके से और डीपली जाकर अच्छे तरीके से इस क्लास को हम लोग कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो Current Affairs की इस क्लास को आप लोग जरूर ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा, शेयर करिएगा। ठीक है, और रही बात एग्जाम की, तो एग्जाम आपका सितंबर के लास्ट वीक में होने की तो पूरी संभावना है और 100% एग्जाम होगा, ये मतलब आ, मुझे लग रहा है ऐसा, जब तक शायद कोविड नाइन्टीन से भी हम लोग कुछ ना कुछ कवर रिकवर कर पाएँ। और अभी आपको बता दें कि यूपीएसआई की भी भर्ती आने वाली है, और जैसा कि आज विज्ञापन भी दिया हुआ था और कल जो है फैसला भी कोर्ट का आ गया है कि नई नियमावली भी जारी हो चुकी है और कांस्टेबल की भी वैकेंसी आने वाली है सितंबर के बाद। तो मतलब ये लग रहा है कि 2021 में जो आपका चुनाव होगा, चुनावी मुद्दा जीतने के लिए कोई ना कोई तो पॉइंट होना चाहिए, फिर चुनावी मुद्दा कैसे जीता जा सकता है। तो इसी तरीके से किसी ना किसी तरीके से जीता जाएगा चुनावी मुद्दा जो है ये, तो किसी ना किसी तरीके से तो जीतेंगे ही। तो मुझे लग रहा है 2021 में अगर एक चुनाव है इनके, तो 2021 तक कोशिश करेंगे, नहीं ज़्यादा तो थोड़ी तो वैकेंसी निकालेंगे। अगर 50,000 नहीं कांस्टेबल की तो 30,000 वैकेंसी तो आनी ही आनी है, ये ऐसा मतलब मानना है। ठीक है, बाकी देखेंगे जैसा कुछ होगा आपको बता दिया जाएगा। चलिए, thank you very much, thanks for watching. अगर आपको क्लास अच्छी लगी है तो एक बार आप लोग क्लास को लाइक करिएगा। अगर आप लोग चैनल से पहली बार जुड़े हो तो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ताकि आने वाली हर एक वीडियो के साथ आप देख पाओ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो, जो आपके लिए अपडेट हो, आपके हर एक अपडेट से आप रिकवर कर पाओ। ठीक है, चलिए, thank you very much. जय Exampur, कर जय Exampur, और इस बार भर्ती की जंग Exampur Quiz Master के संग।